कई लोग जब बीमार पड़ते हैं तो वो बिना चिकित्सक की सलाह के मेडिकल पर जाकर दवाई ले लेते हैं जो आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकती है और जब उस दवाई से साइड इफेक्ट्स हो जाता है तो चिकित्सक के परामर्श की याद आती है। दवाइयों पर आपने लाल पट्टी और कुछ संकेत को भी बना देखा होगा जिसके बारे में आम व्यक्ति को पता नहीं होता, लेकिन यह निशान चिकित्सक को बेहतर पता होते हैं। आज हम आपको इन्हीं लाल पट्टी और और कुछ निशानों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको दवाई खरीदते वक्त पता होना चाहिए ताकि किसी अन्य नुकसान से बच सकें। तो चलिए जान लेते हैं दवाइयों पर बनी इस लाल पट्टी और कुछ निशानों के बारे में। दवाइयों पर बनी लाल पट्टी का मतलब कई बार आपने दवाइयां मेडिकल स्टोर से ली होंगी जिन पर कोई निशान नहीं होता। आपको बता दें कि लाल पट्टी की दवाइयां सिर्फ चिकित्सक ही बेच सकते हैं। अगर कोई मेडिकल स्टोर वाला आपको लाल पट्टी बनी हुई दवाई बेचता है तो यह आपकी सेहत के लिए खतरा हो सकती है। दवाइयों पर लिखे Rx का मतलब किसी दवाई पर लिखा हुआ Rx का अर्थ होता है कि इस दवाई का इस्तेमाल सिर्फ चिकित्सक की सलाह के मुताबिक करें। अगर ऐसा नहीं किया जाए तो दवाई का आपके शरीर पर गलत प्रभाव भी हो सकता है। अगर दवाई पर कहीं भी Rx लिखा देखें तो समझ लीजिए कि पहले चिकित्सक से परामर्श लेना है, फिर इसका सेवन करना है। दवाइयों पर लिखे NRX का मतलब कई बार देखा होगा कि कई दवाइयों पर NRX भी लिखा होता है, लेकिन क्या आपको इसका अर्थ पता है? दवाइयों पर लिखा NRX का अर्थ होता है कि यह दवाइयां नशीली हैं और जिस किसी के पास लाइसेंस है सिर्फ वही इन दवाइयों को बेच सकता है। तो अगली बार दवाई खरीदने से पहले इन बातों का ज़रूर ख्याल रखें।